आप में से कितने लोगों को लगता है कि अगर वो म्यूचुअल फंड की बजाय डायरेक्ट stocks में Invest करे तो वो ज़्यादा रिटर्न्स निकाल सकते हैं? देख रहा हूँ मैं आजकल काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि वो कर सकते हैं और ऐसा लगने में कुछ गलत नहीं है। कन्वीनियंस होता है म्यूचुअल फंड के अंदर Invest करना कि आप अपने जॉब और बिजनेस पे ज़्यादा फोकस कर सकते हो, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि जॉब बिजनेस पे फोकस करने के साथ म्यूचुअल फंड में तो पैसा जा रहा है, लेकिन मैं स्टॉक मार्केट के अंदर डाल के पैसा ज़्यादा पैसे बना सकता हूँ डायरेक्टली। तो ये वीडियो देखो पूरा, एक हैक देता हूँ और वहाँ पे आप ऐसे करो और पता चल जाएगा आपको। देखो सिंपली आपका जॉब बिजनेस चल रहा है, उसको चलने दो। म्यूचुअल फंड के अंदर जो इन्वेस्टमेंट जा रही है उसके साथ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, उसको छूना ही नहीं है। वो जैसी एसआईपी जा रही है उसको जाने देना है। इसके अलावा देखो आपका नॉर्मल तो म्यूचुअल फंड की एसआईपी चल ही रही है, उसके साथ छेड़छाड़ करना नहीं है। अलग से आप पचास हज़ार रुपये का एक काम कर लो, आप एक पोर्टफोलियो बना लो, या पच्चीस हज़ार का ही बना लो, या दस हज़ार में ही आप अगर कर सकते हो तो दस हज़ार का ही बना लो अपनी के अकॉर्डिंग कि ठीक है पचास हज़ार रुपये मेरे पोर्टफोलियो का बस दो तीन परसेंट है या पाँच परसेंट है या दस हज़ार मेरे पोर्टफोलियो का दो तीन परसेंट है। जितना आपका नॉर्मल म्यूचुअल फंड की जो एसआईपी जा रही है उसका जो वैल्यू है उसका एक छोटा सा हिस्सा का स्टॉक का पोर्टफोलियो बना लो। जो stocks आपको लगते हैं या फिर जो आपकी एनालिसिस में फिट बैठते हैं या जिन stocks के अंदर आप सोच रहे हो कि इसके अंदर मैं इन्वेस्टमेंट करके अपने म्यूचुअल फंड से ज़्यादा रिटर्न निकाल लूँगा, तो एक छोटा सा हिस्सा उसके अंदर Invest कर देना है। और अपना जो बाई सेल करना है, खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, जो भी करना है, आपको जितना दिमाग लगाना है पूरा दिमाग लगा देना है। दो सालों तक ये करना है और दो साल में आपको देखना है कि आपका उसके ऊपर जो रिटर्न बन रहा है, क्या वो रिटर्न म्यूचुअल फंड में जो दो साल में आपको रिटर्न बना है उससे ज़्यादा है या उससे कम है। अगर ज़्यादा है तो कितना ज़्यादा है, मतलब बड़ा मार्जिन से डिफरेंस दिख रहा है, मतलब दो तीन परसेंट से ज़्यादा दिख रहा है। लाइक म्यूचुअल फंड में मान लो कि दो साल में आपको बीस और बीस चालीस परसेंट का रिटर्न बना, मतलब बीस बीस परसेंट एनुअलाइज्ड बना, और जो आपने Invest किया उसमें आपको पचास परसेंट का रिटर्न बन गया, तो काफ़ी बढ़िया है। या फिर अगर म्यूचुअल फंड में आपको बना चालीस परसेंट का और आपने जो खुद से इन्वेस्टमेंट करी उसमें बयालीस परसेंट का रिटर्न बना, कोई फ़ायदा नहीं है एक दो परसेंट के लिए इतना ज़्यादा बाईस साल मेहनत करने की। और या फिर आपने म्यूचुअल फंड में Invest किया, वहाँ पे बना आपको चालीस परसेंट, और जहाँ पे आपने खुद से Invest किया वहाँ पे बना आपको पैंतीस परसेंट या अड़तीस परसेंट, तब तो नुकसान ही है। देखो आप खुद से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट stocks के अंदर कर रहे हो और म्यूचुअल फंड्स के अंदर पैसा डाल रहे हो, डायरेक्ट stocks के अंदर खुद से इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, अगर मिनिमम भी पाँच परसेंट का भी मार्जिन ईयरली बेसिस पे नहीं बच रहा है तो फिर Invest करने का डायरेक्ट stocks में कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको लगता है कि पाँच परसेंट से आप ज़्यादा कर सकते हो तो आप इस, इस, इस तरीके से इस फ्रेमवर्क को देखो और एक साल, दो साल, तीन साल तक इतने ही पैसे के साथ ये एक्सपेरिमेंट करो कि आपका अगर वो पैसा नुकसान भी हो जाता है तो आपके पोर्टफोलियो पे कोई फ़र्क नहीं पड़े। और दो तीन साल तक ये चीज़ करो, क्योंकि छः महीने एक साल में कुछ समझ में नहीं आएगा। दो तीन साल तक ये करने के बाद अगर ये वहाँ पे आपको प्रूफ दिख जाता है कि मैं खुद से म्यूचुअल फंड में खुद से स्टॉक मार्केट में Invest करके ज़्यादा पैसे बना सकता हूँ म्यूचुअल funds की तुलना में, तो आप सारा पैसा म्यूचुअल फंड से उठा के डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में अपना झोंको और अपना पैसे बनाओ। लेकिन ज़्यादातर केसेस में ज़्यादातर इन्वेस्टर जो होंगे, जो स्मॉल कैप mutual funds का जो रिटर्न होगा उसको बीट नहीं कर पाएंगे डायरेक्ट स्टॉक में Invest करके, क्योंकि स्मॉल कैप जब इन्वेस्टमेंट की बात आती है तो आपको बहुत ज़्यादा चूजी होना पड़ता है, बहुत ज़्यादा डीप रिसर्च करनी पड़ती है। एंड आप Invest करने जाओगे जब डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में तो आप Invest करोगे सिर्फ लार्ज कैप कंपनीज में, मुझे पता है सिर्फ लार्ज कैप में करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ मिड कैप कर लोगे तो कर लोगे, नहीं तो लार्ज कैप पकड़ के ही बैठोगे। और वैसे में बीट करना लार्ज कैप stocks में Invest करके स्मॉल कैप mutual funds को बीट करना आप काफ़ी ज़्यादा मुश्किल, नामुमकिन के बराबर होगा। बट फिर भी अगर आपको लगता है आप बहुत अच्छे से कर सकते हो तो डेफिनेटली एक ट्राई ज़रूर दो। आप अपना X I R R return check करो, तीन साल, दो साल, तीन साल तक Invest करो म्यूचुअल फंड में भी और stocks में भी, और X I R R check करो कहाँ पे बेहतर बन रहा है आपका। एंड अगर आप बना ले रहे हो स्टॉक से बेहतर तो आप भाई करो, क्यों ही कोई नुकसान क्यों करेगा कोई खुद का। अगर ज़्यादा कर पा रहे हो डायरेक्ट स्टॉक Invest से तो करो, कोई दिक्कत नहीं है।